Hello friend, welcome back to my YouTube channel HSE study point by SK। आज का डिस्कशन का टॉपिक है जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, कुछ सेफ्टी फीचर्स होते हैं क्रेन में, उसके बारे में, Safety Devices in cranes. तो सेफ्टी जो फीचर्स है इसके बारे में ऑलमोस्ट आप जानते ही भी होंगे, फिर भी हम इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहला Hook Latch, जो कि स्लिंग को निकलने नहीं देता है, इसलिए Hook Latch चाहिए। Boom Limit Switch जो ओवर बूम को होने से बचाता है। Over hoist limit switch over hoist से बचाता है। Boom Angle Indicator है जो बूम के सामने केबिन के पास लगा होता है, जिससे मालूम पड़ता है कि इसका एंगल अभी कितना है। और एक और उसमें एक फीचर है जो है SLI safe load indicator, जो ऑलरेडी केबिन के अंदर लगा हुआ होता है। ऑलमोस्ट अभी जितने भी क्रेन हैं वो सारे क्रेनों में है जो SLI अभी प्रोवाइड कर दिया गया है, तो उससे पता चलता है कि इसका सेफ लोड अभी कितना है और उसके आधार पे उसको उठाना। अगर इसको क्रॉस करेगा तो वहाँ पे एक्सीडेंट होने का डर हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं Safety Devices in crane. तो ये देख रहे हैं, ये क्रेन है, क्रेन का फिगर आप यहाँ देख रहे हैं। ये है जो इसका काउंटर वेट है, ये क्रॉलर है, ये क्रेन है, बट इसके बारे में चर्चा एक्चुअली हम नहीं करने वाले हैं। अब यहाँ देखेंगे Boom Limit Switch. तो Boom Limit Switch कहाँ रहता है? यहाँ पे रहता है। Boom Limit Switch का फंक्शन क्या होता है कि अगर इसके बूम को अप लेगा तो ये बूम यहाँ पे आके टच होगा, और बूम ये जहाँ जैसे ही टच होगा तो यहाँ से अलार्मिंग आना चालू हो जाएगा, जिससे ऑपरेटर को मालूम पड़ जाता है कि बूम का लिमिट हमने क्रॉस कर लिया है और बूम को डाउन करेगा। फिर वो इससे ज़्यादा ऊपर नहीं लेगा, नहीं तो ये अलार्मिंग देना चालू रखेगा। नेक्स्ट, अगर आप सपोज करो कि यहाँ Boom Limit Switch नहीं है तो क्रेन को, ऑपरेटर को क्या है, अलार्मिंग नहीं मिलेगा, जिससे क्या होगा, बूम ज़्यादा ओवर हो जाएगा, फिर बाद में बूम उल्टे तरफ है जो ट्रिप हो जाता है। ये है ओवर होस्ट लिमिट स्विच जो कि यहाँ पे होता है। ये अगर इसमें आके ये टच होगा, जो हुक है, जैसे ज़्यादा होस्ट करेंगे तो ये आके टच होगा यहाँ पे, जब टच होगा तो इसको अलार्मिंग चालू हो जाएगा। ऑपरेटर को मालूम पड़ेगा कि हमने ओवर होस्ट ज़्यादा कर दिया, होस्ट को ओवर ज़्यादा कर दिया, जिसके कारण अलार्मिंग आना चालू हो गया। और ये यहाँ पे होता है, ये है जो कनेक्ट होता है इस बूम के साथ, और उसके कारण यहाँ ये है क्या है, एंगल प्लेट है जो कि पॉइंटर है। इससे मालूम पड़ता है कि जैसे जैसे बूम अप होगा इसका एंगल यहाँ चेंज होते जाता है। इस पर ऑलरेडी लिखा हुआ रहता है, जिससे मालूम पड़ता है अभी कितना डिग्री पे ये है जो कि बूम है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हो, पहला मैंने पॉइंट किया था Hook Latch का।
हुक में लैच नहीं है, तो ये अनसेफ एक्टिविटी है। ये दो केसेज में होता है, एक तो इस तरह से अगर इसमें लैच नहीं है तो निकल गया, या कभी कभी आपको इरेक्शन करने के टाइम में अगर ये जो लोड है कहीं पे रेस्ट अगर हो जाता है तो रेस्ट होने के कंडीशन में स्लिंग क्या होता है, लूज हो जाता है, तो स्लिंग यहाँ से बाहर आ जाएगा। इसलिए Hook Latch का होना जरूरी है और हुक लैच टाइट होना चाहिए। अगर वो भी लूज है तो इसके प्रेशर के कारण, चूँकि स्लिंग वायर रोप का होता है तो इसमें भी काफ़ी प्रेशर होता है और टेंशन टाइट होता है, तो उसके कारण लैच को वो ऊपर उठा देगा, बाहर आ जाएगा। तो इसलिए हुक लैच बिल्कुल टाइट होना चाहिए ताकि इससे बाहर नहीं आए। नेक्स्ट देखते हैं absence of boom limit switch. अब Boom Limit Switch अगर नहीं है तो क्या केस हो सकता है। अभी जो हमने फीचर सब बता रहे हैं आपको, उस फीचर में देखते हैं कि नो Boom Limit Switch. अब यहाँ पे Boom Limit Switch है ही नहीं, जो यहाँ पे मैंने बताया था लिमिट स्विच बूम का ये है, और यहाँ पे Boom Limit Switch नहीं है तो क्या होगा, ये है जो बूम है जो ज़्यादा अप हो जाएगा और फिर लोड है जो जाके बूम से खुद टकराएगा और बूम को डैमेज कर सकता है, बूम पीछे की ओर टपल हो सकता है, गिर सकता है। तो देख रहे हैं Boom Limit Switch यहाँ पे रहता है, तो ये क्या करता है, बूम को ओवर होने से क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, होने नहीं देता। यह है जो कि ओवर होस्ट लिमिट स्विच है, Hook Latch है जो कि बताइए पहले पुराना ही ये दिखा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं absence of over hoist limit switch. अगर ओवर होस्ट लिमिट स्विच है तो क्या होगा, यहाँ पे देख रहे हैं ये एक सही है और एक गलत है। इसमें ओवर होस्ट लिमिट स्विच नहीं है तो यहाँ पे देख रहे हो क्या हो गया, ये हुक जाके ऊपर फंस गया है और यहाँ पे अब वो हुक फंस गया, उसके बाद लोड है जैसे टकराएगा करंट का एक्सीडेंट होना हो सकता है, पॉसिबल हो। जबकि उसमें ओवर होस्ट लिमिट स्विच रहने से क्या होगा, जैसे यहाँ जाके टच करेगा, देखिए इसके साथ टच हो गया है, तो एक अलार्मिंग देना चालू करेगा, जिससे ऑपरेटर को मालूम पड़ जाएगा कि हम इसका बूम है जो क्या हो गया है, टच हो गया, सॉरी इसका होस्ट है जो टच हो गया है, जिसके कारण ये प्रॉब्लम है, तो वो होस्ट को क्या करेगा, डाउन करेगा। ठीक है, तो ये सारे हैं जो लिमिट स्विचेज लगे रहते हैं इसमें। Tip for good management system. तो गुड मैनेजमेंट सिस्टम में हम जाने के पहले आपसे हमने एक SLI का भी बात किया था, Safe Load Indicator. तो Safe Load Indicator एक उसमें कंप्यूटराइज सिस्टम होता है जिसमें वो क्रेन के बारे में सारा डिटेल बताता है कि क्रेन अभी कितना एंगल उसका है, उसका बूम लेंथ कितना है, इसकी अभी करंट कैपेसिटी उठाने की कितनी है, वो सारे चीज़ उसमें डिटेल बताता है। तो SLI अभी ऑलमोस्ट जितने भी क्रेन है वो सभी में है और वो है जो इन सारे चीज़ों को इंडिकेट करता है, इसलिए एक्सीडेंट का खतरा घट गया है। ठीक है, tips for good management system. और गुड मैनेजमेंट सिस्टम को खास करके रिगिंग एक्टिविटी में एक टिप क्या है गुड मैनेजमेंट सिस्टम, तो पहला inspection of equipment immediately after the receiving. कहीं से भी आपको रिसीविंग होता है तो उसका इंस्पेक्शन करना ज़रूरी है। उसके बाद जब उसको इंस्पेक्शन करने के बाद आप काम में लगा लेते हैं तो पीरियोडिक इंस्पेक्शन करवाना पड़ेगा। अगर ये हो जाता है, ये करते रहना है। Training on good rigging practice, जो उस काम में जो इन्वॉल्व है उनको है जो ट्रेनिंग दीजिए, रिगिंग प्रैक्टिस सही क्या है। सेट रूल्स जो भी है उसको फॉलो अप करना है और उसको फिक्स रखना है, उसको फॉलो करते रहना है ताकि एक्सीडेंट ना हो। Fixed signal man, signal man fix रखना है, सिग्नल मैन को चेंज नहीं करना है, क्योंकि वो सिग्नल मैन जो सीख रहता है उससे क्या है कि ऑपरेटर का ट्यूनिंग बना रहता है, वो सिग्नल क्या दे रहा है ऑपरेटर को अच्छे से समझ में आता है। नेक्स्ट है फिक्स ऑपरेटर, ऑपरेटर को भी बार बार चेंज नहीं करते रहना चाहिए। तो ये सारे टिप्स हैं जो कि लिफ्टिंग एक्टिविटी में या क्रेन एक्टिविटी में है, जो अगर फॉलो करते हैं तो क्रेन का एक्सीडेंट को काफ़ी हद तक रोका जा सकता है। देखते हैं एक प्रोवर्ब है कि any piece of equipment is only as safe as the man behind the control. इसका मतलब है कि इक्विपमेंट का कोई भी पीस तभी सेफ है जब तक सेफ है जब तक वो आदमी के कंट्रोल में है। आदमी के कंट्रोल से अगर बाहर चला गया तो फिर वो सेफ नहीं है, वो हमारे लिए कुछ और ही हो सकता है। तो ओके दोस्तों, एक छोटा सा वीडियो था आपके लिए जो कि मैंने क्रेन सेफ्टी पे बनाया था। क्रेन में कितने सेफ्टी इक्विपमेंट होते हैं क्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसके बारे में बताया। तो मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे जो हमारे चैनल को नए देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी इस तरह का इन्फॉर्मेशन मिले, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। Okay, thank you.